आपने पराठे तो कई तरह के खाए होंगे, पर आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ प्याज का ये टेस्टी पराठा। आप इसे जो एक बार बना करके ज़रूर इंजॉय करें। आप इसे ग्रीन वाली चटनी से, सॉस से या फिर आप चाय से भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। आप बच्चों को इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में देंगे तो ये इतना टेस्टी है कि आपका टिफ़िन खाली नहीं आएगा, बच्चा पूरा टिफ़िन का खाना खा करके ही आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं ले रही हूँ चार मीडियम साइज़ की प्याज और प्याज को हमें इस तरह से छील करके रेडी कर लेना है। आप प्याज की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ की प्याज चार ले रही हूँ और बस हमें प्याज छील लेनी है। इसके बाद इस तरह से हमें चाकू लेना है और इसे रफली इस तरह से जैसे मैं काट रही हूँ बिल्कुल इसी तरह से ही काट कर रेडी कर लेना है। आपको छोटा-छोटा इसे काटने की ज़रूरत नहीं है, इसी तरह रफली काट लेंगे। और ये देखिए हमारी प्याज कट कर रेडी हो गई है। अब गैस पर रख देंगे हम फ्राई पैन और उसमें एक चम्मच के लगभग डाल देंगे तेल। तेल वही आप जो घर पर खाते हैं बस वही। इसमें मैं डाल दूँगी जीरा, आधा चम्मच के लगभग इसमें जाएगा हींग, आधा चम्मच जाएगी। आप मसाले अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के लगभग हरी मिर्ची और अदरक का दरदरा पेस्ट। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ी सी लहसुन का भी दो कलियाँ का पेस्ट इसमें डाल सकते हैं। मैं लहसुन का इस्तेमाल इसमें नहीं कर रही हूँ। और बस जो हमने प्याज काट के रखी थी बस वही मैं इसमें डाल दूँगी। और दो से तीन मिनट आपको एक बार इसे सौटे कर लेना है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ आपको इसे सौटे ही कर लेना है। दो से तीन मिनट आपको इसे सौटे करने में लग जाएगी, एकदम सॉफ्ट हमारी प्याज हो जाएगी। अब हम इसमें करेंगे मसाले ऐड। अब इसमें मैं डालूँगी सबसे पहले आधा चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर, एक चम्मच जाएगी लाल मिर्ची पाउडर। मिर्ची का तीखापन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्ची का भी पेस्ट डाला है। एक चम्मच धनिया पाउडर, जीरा पाउडर जाएगा। आप यहाँ पर गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और मेन इंग्रेडिएंट्स इसमें है हमारा सौंफ का पाउडर। जो सौंफ आती है उसका ही बस पाउडर एक से डेढ़ चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी। इससे क्या होता है, प्याज जो हम खाते हैं ना तो उसका टेस्ट भी अच्छा आता है और जब बनाते हैं तो खुशबू भी काफ़ी अच्छी आती है। नमक आधा चम्मच जाएगा। दो मैंने इसमें रफली कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी है और बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें जाएगा। और फिर से सभी चीज़ों को हमें मिला लेना है। और ये देखिए हमारी स्टफिंग हो गई है रेडी। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हमारी जो स्टफिंग है पतली हो गई है तो आप इसमें दो चम्मच भुना हुआ बेसन भी डाल सकते हैं और इसको ठंडा होने देंगे। अब मैंने यहाँ पर जो नॉर्मल आटा आप लगाते हैं, रोटी चपाती पराठे का, बस वही मैंने ले लिया है। उसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और वाइट वाले तिल ले लिए हैं। मैंने तिल यहाँ पर पहले ही भून के रखे हुए हैं, बस वही मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ। जब आप तिल को भून के रखेंगे ना तो ये जल्दी ख़राब नहीं होंगे। और इस तरह से हमें बड़ी लोई बनाकर तैयार कर लेनी है। और रोटी मैंने इस तरह से गोल बेल ली है और ढेर सारी अब हम इसमें रख देंगे प्याज वाली स्टफिंग। आप इसे गोल भी बना सकते हैं या फिर मेरी तरह से आप इसे तिकोना भी पराठे को बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये पराठे बनकर रेडी हो जाते हैं। अभी बच्चे घर में रहते हैं, छुट्टियाँ चल रही हैं तो उनको कुछ कुछ आपको खाने के लिए वो मांगते हैं तो आप इस तरह से इस पराठे को बनाकर उन्हें दे सकते हैं। सभी को जो आपके घर पर है, इस पराठे को खाकर बहुत ही अच्छा लगेगा। और बस अभी तवे को थोड़ा सा मैंने ग्रीस कर दिया है, गैस पर रख दिया है तवा और हम पराठे को डाल देंगे। एक साइड से थोड़ा सा दो मिनट बाद हमें इसे पचने देना है और उसके बाद थोड़ा सा मैं इसमें तेल डाल दूँगी। आप इसे घी से या बटर से भी सेक सकते हैं। और इसे उलट पुलट कर मैं अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। और आप मुझे बताइए कि आप ये जो वीडियो देख रहे हैं कौन सी सिटी से देख रहे हैं और ऐसी ही नई नई रेसिपी के लिए आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। उसकी आईडी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। और ये देखिए हमारा एक पराठा अच्छे से मैंने क्रिस्पी होने तक उलट पुलट कर सेक लिया है। सभी तरफ़ से आपको इसे सेक लेना है। बहुत ही टेस्टी ये हमारा पराठा बनता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए हमारा एक पराठा बनकर रेडी हो गया। मैं दूसरा पराठा भी इस तरह से ही सेक लूँगी। और ये लीजिए हमारे प्याज के टेस्टी वाले पराठे बन करके रेडी हो गए हैं। मैं इसे खोल करके भी आपको दिखाऊँगी। ये देखिए स्टफिंग कैसे चारों तरफ़ हमारे पराठे में लग गई है। ढेर सारी हमने स्टफिंग भरी है। स्टफिंग भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फिर आप इस बार इन गर्मियों में इस तरह से प्याज के पराठे बना करके इंजॉय करिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना और नीचे बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूँगी वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी ही नई और यूनिक रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.